कार्तिक आर्यन की फिल्म भूल भूलेया 3 का टीजर रिलीज दीपावली पर होगी रिलीज कुछ साल पहले रिलीज हुई फिल्म भूल भूलेया ने दर्शकों को खूब पसंद आई थी बॉलिवोड अभिनेता अक्षे कुमार के अभिने ने फिल्म को एक हलक स्तर पर पहुचा दिया फिर आया इस फिल्म का दूसरा भाग इसमें अक्षे की जगह अभिनेता कार्तिक आर्यन नजर आये थे फिल्म ने बॉक्स आफिस पर रिकॉर्ड टोर्ड कमाई की उसके बाद फिल्म भूल भुलयाती काफी चर्चा में रही कार्तिक आर्यन ने भूल भुलयातीन का टीजर सोशल मीडिया पर रिलीज कर दिया है टीजर की शुरूआत एक हवेली से होती है तभी रूव बाबा बने कार्तिक की आवाद सुनाई देती है रूव बाबा कहते हैं क्या सोचा क्या कहानी खत्म हो गई है? दर्वाजे बंध है कि एक दिन हमें उन्हें फिर से खोलना होगा. इसके आगे फिल्म का गाना आमी जे तोमार सुनाई देता है. कार्तिक आर्यन ने टीजर शेयर करते हुए लिखा, रू बाबा रिटन दिवाली 2024. यानि ये हौरर कॉमेडी फिल्म दिवाली के मौके पर रिलीज हो सकती है. फिल्म भूल भुलया 2 की बात करें तो फिल्म जबरदस्त हिट रही थी. फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट रही थी. ये 2022 की सुपर हिट फिल्म थी. अब देखना दिल्चस्थ होगा कि तीसरे एपिसोड में कार्तिक के साथ कौन नजर आएगा.